तो आज मैं बनाने जा रही हूँ रेस्टरॉं स्टाइल का कडाई पनीर जो खाने में एक तम है तो यमी लेकिन बनाने में भी बहुत एजी है कुछ चीज़े होंगी जो बाहर की होंगी लेकिन सब आपके केचन में अवेलिबर हो जाएंगी यहां पर मैं तीन बड़े टमाटर और तीन बड़े प्याज और लसन अद्रक ले रही हूँ और यहां पर तीन प्याज और दो शिम्ला और एक्स्ट्रा लेनी है हमें जो मैंने तीन प्याज और शिम्ना मिर्च ले थी उसको क्यूब्स में काटने हैं और यहां पर मैंने जो तीन प्याज टमाटर लेसन पहले ले थे उसको लंबा-लंबा काटना है तो यहां पर मैंने 1.5 kg पनी ले लिया है जिसको मैंने क्यूबस में कट कर लिया है इसको 10 मिनिट के लिए मुझे मैरिने करके रखना है मैरिनेशन के लिए सिर्फ मुझे लाल मिर्च पाउडर चाहिए और हाफ नीबू चाहिए और यह अब मैं पनीर को और जो मिर्ची और जो लेमन जूस डाला इनको सबको अच्छे से मिक्स कर लोगी तो यहां पर मेरी कडाई अब गरम हो चुकी है मैं यहां पर रिफाइन ओल ले रही हूँ थोड़ा सा जादा लेना है क्योंकि मीचे सब सबजियों को फ्राइ करना है तो पहले यहां पर मैं जो मैंने क्यूप्स में ओनियन काते थे उसको मैंने फ्राइ करना है सिर्फ शेलो फ्राइ करना है डीप फ्राइ नहीं करना है तो यहाँ पर मेरे प्याज पिंकिश ब्राउन हो चुके हैं, जादा ब्राउन नहीं करने हैं, अब मैं इसमें अपने कैपसिकम जो क्यूब्स में गटे थे उसको भी आड़ कर दूगी, और एक साथ इनको शेलो फ्राय कर लोगे, तो यहाँ पर मेरे प्याज और कैपसिकम अ तो यहाँ पर मेरे पनीर भी अप शेलो फ्राय हो चुके हैं, इसको भी अब मैं सेपरेट कर लोगे, अब सेम ओयल में मैं यहाँ पर थोड़े से क्यूमिन सीट्स टालूंगी, और काली मिच भी डालूंगी, साबत काली मिच और अपने प्याज आड़ कर दोगी, तो अब हमें अपने पूरे मसाले को जादा नहीं पकाना है, कच्चा कच्चा ही रखना है, अब ऐसे अधरक लसंगी आड़ कर दोगी, और मिक्स कर लोगी, तो अभी फिलाल मुझे अपने सारे मसाले आड़ नहीं करने हैं, सिर्फ हल्दी डाल कर इसको अच्छे से मिक्स कर ल मुझे जादा नहीं हुआ है, हलका हलका लाइट ब्राउं टैप ही भुणना है, यह मेरा मसाला डन हो गया है, अब मैं इसको निकाल लोगी, तो यह मेरा मसाला है अब ठंड़ हो चुका है, इसको मैंने एक प्लेट में निकाल लिया था, घंड़ करने के लिए, गரण नहीं तो अब सेम कडाए में मैं थोड़ा सा आयल और अट करूँगी तो यहां पर मैंने एक स्टार अनिस और दो तेजपते लेलिये थे और यहां पर मैं अपने आप अपने चॉइस से देख लीजिगा तो यहां पर मेरा होम मेड गरम मसाला मैं आड़ कर रहे हूं अब मैं यहां पर टेस्स के लिए यहां पर थोड़ी क्रीम आड़ रहे हूं तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेजिए और हमें चार से पांच मिनट इस मसाले को और भूनना है तो मसाला भूनने के बाद इसमें मैं डालूँगी कसूरी मेथी इससे हमेरे कडाई पनीर को और अच्छा फ्लेवर मिलेगा तो यहां पर मेरा मसाला अच्छे से भून चुका है तो यहां पर मैं अपने पनीर कैपसिकम और जो ओनियन को मैंने शेलो फ्राइ किये थे इसको आड़ कर दूँगी तो यहां पर मेरा कडाई पनीर अब रेडी हो चुका है बस एक से दो मिनिट और हमें बूरना है फिर रेडी तू इट तो यहां पर मेरा कडाई पनीर बन चुका है इसको मैंने सर्विंग बोल में निकाल लिया है तो इसमें मैं अब चॉप्ट कॉरियंडर आड़ कर तो अब मेरा कडाई पनीर एक दम रेडी हो चुका है इसको आप परांठी के साथ या गरम गरम रोटियों के साथ खाने के लिए एक दम रेडी हो जाएए गानशी के लिए मैंने थोड़ा यहां पर क्रीम एट करा है